ब्रेक के बाद जारी है Tedhi Baat. हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के हरियाणा प्रदेश के अध्यक्ष रामविलास शर्मा जी हैं। रामविलास जी, क्या इन तम-, सभी तमाम मुद्दों को आप कैपिटलाइज कर पाएंगे, भुना राजनीतिक तौर पर भुना पाएंगे भारतीय जनता पार्टी, जो कि आज समझा जाता है आपके क्रिटिक्स से लेकर आम लोगों में चर्चा बन चुकी है कि जो पार्टी 10 सांसदों के लिए उम्मीदवार लाने में उसने विरोधी पार्टी कांग्रेस के खेमे से कई नेता तोड़ तोड़कर रातों रात उनको टिकट दिया और फिर बाद में चलिए वो जीत गए, एमपी भी बने। लेकिन आज जब 90 सीटों पर लड़ाई लड़ने की बात है, अपने गठबंधन की अभी तक आपकी वो जो, अ, रूपरेखा है वो तय नहीं हो पा रही है। 90 सीटों पर उम्मीदवार कहां से ढूंढेंगे, कहां से लाएंगे? और अगर ये लोगों में गुस्सा है तो क्यों ये लोकदल के हिस्से में नहीं जाएगा कांग्रेस के खिलाफ? क्यों भाजपा उम्मीद कर रही है कि सब कुछ हमें मिलने वाला है, सी-, सीटें हमें मिलने वाली हैं?
देखिए रितेश जी, लोकसभा का चुनाव अभी हरियाणा की जनता की कृपा से हम आठ लोकसभा लड़े थे, बहत्तर विधानसभा हम लड़े थे।
हम्म, हम्म,
दो सीट हमारा गठबंधन का साथी कुलदीप जी बिश्नोई लड़े और अठारह विधानसभा वो लड़े।
हम्म, हम्म,
जो चुनाव परिणाम है वो आपके सामने है।
हम्म,
ये चुनाव परिणाम कहीं यूपी से नहीं आए, कहीं पंजाब राजस्थान से नहीं आए, ये इसी हरियाणा की महान जनता जनार्दन ने ये हमको आशीर्वाद दिया।
हम्म, हम्म,
आठ में से लोकसभा सात हम जीते, बहत्तर में से 54 विधानसभा पर हम जीते हैं। और हमारा जो पार्टनर है वो लोकसभा की 18 विधानसभा लड़े थे, वो सात विधानसभाओं में वो जीते।
हम्म,
हिसार से कुलदीप जी बिश्नोई छह विधानसभाओं में जीते, तीन में उन्होंने लूज किया और एक जबरदस्त फाइट उन्होंने दी।
हम्म,
आ, ये जनता जनार्दन हरियाणा में इस समय रोजाना आप देख रहे हैं कि भाजपा में लोग ज्वाइन कर रहे हैं।
हम्म।
हरियाणा की जनता जनार्दन के मन में एक बात बैठ जाती है कि इस बार अपन लोकसभा भी जिता दिया है और इस बार हरियाणा में हम सरकार भी बना सकते हैं।
लेकिन लोग क्या, क्या ट्रेडिशनली जो वोटर है ऐसे दल बदलुओं को ठीक मानता है, इस किस्म के दल बदल को? ऐसे ऐसे नेता आपके साथ आ रहे हैं जो कि अपनी ताउम्र, अ, कांग्रेस के साथ रहे हैं, कांग्रेस के खेमों से बर-, अ, रात रात में बदल गए। हालांकि ठीक है, पार्लियामेंट में आपने नतीजे ला दिए, लेकिन मैं वही कहना चाह रहा हूं कि कहीं ये पार्लियामेंट का जो एक आपका एक बहुत बड़ी प्राप्ति थी, आपकी बहुत बड़ी एक अचीवमेंट थी, क्या आप की नजरों से उन तथ्यों को ओझल तो नहीं कर रही है? कहीं ना कहीं आप जमीनी हकीकत से दूर तो नहीं होते जा रहे? अपनी इस जीत के जुनून में या इसके इतना मगरूर हो चुके हैं कि, अ, लोकसभा में पता नहीं क्या कर दिया और अब विधानसभा में ऐसे नतीजे आएंगे, वही, अ, 7 सीटों को अगर विधानसभा में बांट के देख लें तो भाजपा तो सरकार बनाती सीधी नजर आ रही है, लेकिन यहां तो फैक्टर अलग हो चुके हैं। अब लोकदल है जो कि उतर रहा है, अब कांग्रेस का भी आप प्रचार देख ही रहे हैं, कांग्रेस कौन सा पीछे चल रही है, और उन्होंने अपने आप को दिखाया भी है कि कहां पर उन्होंने विधानसभा सीटों पर उनके उम्मीदवार दूसरी जगह पर सिर्फ इसलिए बीजेपी से पिछड़े क्योंकि नरेंद्र मोदी थे। अगर नरेंद्र मोदी ना होते तो शायद यहां पर भाजपा लड़ाई में ना होती, लोकदल और कांग्रेस का सीधा मुकाबला होता।
देखिए रितेश जी, लोकदल बैकग्राउंड में जा चुका है। लोकदल चौधरी ओम प्रकाश चौटाला को हरियाणा ने मुख्यमंत्री के नाते देख लिया है, सबको देख लिया है। इस बार हरियाणा की जनता ये चाहती है। देखिए, राजनीति में गुणात्मक परिवर्तन हो रहा है। एक समय था जब राजनीति में बड़े लोग हावी रहते थे, इस बार राजनीति गरीब के घर में चली गई। इस बार राजनीति जो गरीब आदमी है उसको एक कॉन्फिडेंस हो गया है कि एक चाय बेचने वाले को अपन प्राइम मिनिस्टर बना सकते हैं। एक घर के खर्च के लिए जिसकी माँ पड़ोस में बर्तन मांजती थी, आज वो जो गरीब आदमी है जो नेग्लेक्टेड था, आज राजनीति का निर्णय वो आदमी करने लगा है। आज
कहाँ वो आदमी करने लगे ना? आपने लोकसभा में टिकटें दिए, आप कांग्रेस से बड़े बड़े नेता उठा लाए, धनाढ़ नेता थे, ऐसे आरोप लगे जी कि वो पैसे के बाहुबल पर।
अरे नहीं, उनका बीजेपी करण
देखो, भारतीय जनता पार्टी जैसी सिद्धांतों में डूबी हुई वो पार्टी भी कहीं ना कहीं विनेबिलिटी को देखती थी, वो देखती थी कि उम्मीदवार के पास पैसा कितना है, और अच्छे जो धनाढ़ उम्मीदवार थे उन्होंने आप, आपने उनको चुनावों में उतारा, वो चुनाव जीते, तो लगभग लगभग वही।
न कहा धनाढ़ उम्मीदवार रतनलाल कटारिया बेचारा, उनके पिता ज्योति चौधरी, हाँ, भिवानी से देखिए छोटा नदी नाले जो
नहीं नहीं, आप आप भिवानी से अपने उम्मीदवार को देख लें, आप कुछ और सीटों से अपने उम्मीदवारों को देखें। जिन मैं मैं उन नेताओं की बात कर रहा हूं जिनको आप लेकर आए कांग्रेस से लेकर, और आज भी बदस्तूर वो सिलसिला जारी है, कांग्रेस के नेता आ रहे हैं, तो क्या विनेबिलिटी अगर एक फैक्टर रहेगा तो भारतीय जनता पार्टी का आप जिस आम वर्कर की बात कर रहे हैं जिसको कि नरेंद्र मोदी से काफी उत्साहित होना चाहिए, क्या उसको महसूस नहीं हो रहा कि आज भारतीय जनता पार्टी में भी लगभग वही प्रचलन हो गया है, टिकटें किस आधार पर बंटेंगी, क्या उसका फॉर्मूला रहेगा, क्या उसमें पैसा, विनेबिलिटी जैसे ये ये फैक्टर हावी रहेंगे, तो ऐसी ऐसी राजनीति में उनकी क्या जगह बचती है?
देखिए कार्यकर्ता की जो जगह है वो संगठन, और आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी का प्राण है। और ये जो विधानसभा का चुनाव है, इस बार कार्यकर्ता को भी पता है कि इस बार भाई अपन सरकार बनाने के लिए चुनाव लड़ने वाले हैं। और इसमें सारे जो फैक्टर हैं, जब देश में जन आंदोलन होते हैं, जब देश में बड़े परिवर्तन होते हैं, तो उसकी भूमिका में कुछ बाहर से, कुछ भीतर से, कुछ अच्छे लोग, कुछ हर समाज से लोगों को उसमें समाहित करना पड़ता है।
ठीक है, आपकी ये बात ठीक है। एक और मैं सवाल जुड़ता हुआ पूछ लेता हूँ कि मुख्यमंत्री पद के आज बहुत दावेदार और उम्मीदवार हैं, जिसमें सबसे पहला नाम आपका है, और क्यों ना हो, आप प्रदेश अध्यक्ष हैं, स्वाभाविक आप आप एक स्वाभाविक नेता हैं। आज एक वो नेता जो कि स्वाभाविक, मैं थोड़ी तारीफ कर रहा हूं, मुझे करने दीजिएगा, आप एक स्वाभाविक नेता के रूप में उभरे हैं, लेकिन ऐसी ऐसे नेताओं की लिस्ट कोई छोटी नहीं है जिनके मुंह से अभी लारें टपक रही हैं और शायद नजर आ रहा है कि सरकार बन गई और मुख्यमंत्री पद तो इस वक्त बिल्कुल सामने आ जाओ और पकड़ लो। ट्विटर और फेसबुक पर पेजेस पर आप किस तरीके से आप लोग अपने आप को प्रचारित कर रहे हैं कि Rambilas Sharma is chief minister of Haryana, इस किस्म की कवायद पहले शुरू हो जाना मुझे बार बार वही चीज याद आती है कि ओवर कॉन्फिडेंस तो नहीं, पार्टी जमीनी हकीकत से क्या वाकिफ है जब ऐसी सब नेता इस इस होड़ में लग गए, इस इस भेड़चाल में लगे कि कहीं ना कहीं अब कुर्सी सामने है, उस पर बस बैठने की दौड़ रह गई है। ऐसे में जमीनी हकीकतों का क्या और उन फैक्टर्स का क्या जो कि आज भी इशारा कर रहे हैं कि शायद हरियाणा की असेंबली में इस वक्त एक हंग असेंबली की परिस्थिति बने।
नहीं रितेश जी, देखिए, मेरा कोई फेसबुक ऐसा नहीं है जिसमें चीफ मिनिस्टर एक आदमी ने फेक एक ऐसा अकाउंट बनाया जिसके खिलाफ हमने एफआईआर दर्ज कराई।
हम्म।
मुख्यमंत्री का, क्योंकि इस बार एक वातावरण में ये बात आ गई और भारतीय जनता पार्टी इसका निर्णय करती है, कौन कार्यकर्ता मुख्यमंत्री होगा, कौन कार्यकर्ता चुनाव लड़ेगा, कौन कार्यकर्ता नहीं लड़ेगा।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी का एक बड़ा जबरदस्त सिस्टम है और केंद्र का हमारा नेतृत्व तो उन चीजों को सबको देखता है, तो इसमें कोई किसी को विवाद नहीं है। ये
हम्म। लेकिन क्या क्या एक स्पष्ट चेहरा, स्पष्ट नेता के नेतृत्व में हरियाणा प्रदेश इकाई का चुनाव लड़ा जाएगा? ये मैं आपसे समझ लेना चाहूंगा क्योंकि दर्शक
ये हमारे यहाँ कई बार क्या होता है, पार्टी का हाईकमांड स्ट्रेटेजी बनाता है।
हम्म।
कुछ प्रांतों में हमने मुख्यमंत्री पहले तय किए, कुछ प्रांतों में चुनाव के बाद तय किए। ये तो पार्टी का सेंट्रल हाईकमांड इस बात का फैसला करे।
हम्म, लेकिन क्या आपको लगता नहीं कि इस किस्म का अगर कोई मूव होता है, किसी भी नेता, चाहे वो आप हो चाहे वो कोई नेता हो भारतीय जनता पार्टी का, अगर उसे एक स्पष्ट नेता के रूप में उभारा जाता है तो पार्टी की का कॉन्फिडेंस लेवल इसलिए बढ़ता है क्योंकि लगभग इसी किस्म का प्रचार तो आप लोग भी लोकसभा में कर रहे थे कि नरेंद्र मोदी को आपने प्रधानमंत्री का उम्मीदवार बनाया, लेकिन कांग्रेस ने किसी को उम्मीदवार नहीं बनाया तो आपने उनके खिलाफ प्रचार किया कि है हिम्मत तो बना के दिखाइए प्रधानमंत्री पद का दावेदार।
नहीं, वो तो
अब वही अगर आप थ्योरम या वही आप फॉर्मूला स्टेट में अप्लाई करें तो आपको भी ऐलान करना चाहिए, दीजिए नेता, क्योंकि पार्टी में खींचोतान है मुख्यमंत्री पद के दावेदार को लेकर अभी अभी तो अभी
नहीं, कोई खींचोतान नहीं, पार्टी में किसी तरह की कोई खींचतान नहीं है।
हम्म।
पार्टी में बहुत अच्छा स्मूथ सब सिस्टम है।
लेकिन कोई ऐसा नेता नहीं है पार्टी में, क्या कद्दावर कोई नेता नहीं है जो कि सब सब नेताओं को अपने साथ लेकर चल सके? मुद्दा ये खड़ा हो रहा है कि अभी कोई ऐसा सबको स्वीकार्य नेता शायद सामने नहीं आ रहा, शायद हाईकमान भी इस बात को लेकर पशुपेश में है कि अगर एक को हम प्रचारित करते हैं या उसका चेहरा उभारते हैं तो शायद बाकी सब नेता नाराज हो जाएंगे। तो ये परिस्थिति तो है कि एक स्पष्ट इस कद का नेता नहीं है कि अपने आप को with conviction as a chief ministerial candidate में जा पाए।
नहीं, भारतीय भारतीय जनता पार्टी के पास सब कद काठी के नेता हैं, सवा छः फुट के हैं, छः फुट दो इंच हैं।
आपका अपना कद भी बहुत लंबा है, लेकिन मैं लंबाई के कद की बात नहीं, मैं वजन की बात कर रहा हूं।
तो भारतीय जनता पार्टी में मुख्यमंत्री के उसको लेकर कोई विवाद नहीं है, केंद्रीय नेतृत्व के सामने सब बातें हैं।
हम्म।
आने वाले समय में समय पर पार्टी हाईकमांड सब चीज़ों को आपके सामने तय कर।
चलिए एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद आखिरी दौर Tedhi Baat के कार्यक्रम का शुरू होगा और इसमें मैं हरियाणा जनहित कांग्रेस के साथ भारतीय जनता पार्टी के एक ऐसे अनईजी गठबंधन की बात करूंगा, एक ऐसे संबंधों की बात करूंगा जो कि लगभग समझा जा रहा है कि टूटने के कगार पर पहुंच चुके हैं। और बीच बीच में कभी कई का, कई कबार बातें उठती हैं कि लोकदल के साथ भी क्या कोई संभावना बनती थी। Rambilas Sharma ji उन नेताओं में हैं जो कि क्रिटिक रहे हैं ऐसे किसी भी गठबंधन के, इनसे कुछ और जवाब लेंगे छोटे से ब्रेक के बाद।